नमस्कार फ्रेंड्स मैं हूं चंदन और आप देखने सभी ग्यान सीखते रहो यूटूब चैनल फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओपो F1S की दो हिडन फीचर जिसे देख करके आप चौक जाएंगे तो फ्रेंड्स उसे भी पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर जो भी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं और जो फ्रेंट्स इस चैनल को अल्रेडी सब्सक्राइब कर चुके हैं उनका बहुत बहुत धन्यवाद तो देख लिजे फ्रेंट्स अब मैं आपको अपने मॉवाइल पर अपोय फॉएज की दो हीडेन फीचर आपको दिखा देते हैं जो की बहुत ही जखास है और आप देख करके हैरान हो जाएंगे तो देख लिजे वो क्या है मैं आपको बताता हूं तो फ्रेंट्स पहला हीडेन फीचर क्या है फ्रेंट्स आप लोग अपने मॉवाइल में गू घूगल आप ओपन करने की एक एडिन फीचर है जिसकी मदद से आप बीना गूगल आप को डुनटे आप देख लिए बस आपको अपने मुवाइल के स्क्रीन पर एक अंगुली को ऊपर से लेकिन नीचे की और भीषका देना है और भीषकाते ही आपका Google App open हो जाएगा तो देख लिजिए मैं अपने mobile पर के screen पर अपने अंगली को उपर से नीचे की और खिसका रहा हूँ और खिसकाते ही मेरा Google App open हो जाएगा तो देख लिजिए बस खिसका रहा हूँ और देख सकते हैं मैंने खिसका दिया हूं और खिसकाते ही मेरा Google अप ओपन हो गया तो यह काफी जहकास फीचर है और फोट फीचर है जो कि बहुत ही कम लोग जानते हैं अब मैं आपको ओपो फ्यूएनेस की दूसरी फीचर आपको दिखा देते हैं तो देख लिए फ्रेंट्स आप लोग अपने स्क्रीण सोट लेने के लिए बस आपको अपने मुवाल के स्क्रीन पर तीन आंगली को ऊपर से लेकिन नीचे के और खिसका देना और खिसकाते ही ही आपका स्क्रिंसाट हो जाएगा तो देख लीजे मैं आपने मॉइल पर तीन उंगली के ऊपर से नीचे की और खिसका रहा हूं च्रीन और खिसकाते हैं मेरा screenshot हो जायगा तो देख लीजिए ये माँ खिसका दियां तीनों उङली को एक साथ और स्कृरीन पर और हिसकाते हैं मेरा screenshot हो चुका और ये एav screenshot screenshot file में जाके सेव हो गया होगा तो फ्रेंट्स ये था ओपो यफून इसकी दो जखास और हीडन फीचर जिसे की ओपो यफून चलाने वाले बहुत ही कम लोग जानते हैं तो ये दोनों हीडन फीचर है ओपो यफून इसकी काफी जखास तो फ्रेंट्स हमें उम्मीद है कि आपको ये को वीडियो नई नई देखकर नई नई ट्रिक सिखते रहने के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब किईए और रोज दिन देखिए नई नई वीडियो रोजदीन सिखे नई fiquei च मिलेंगे एक नई और इंट्रेस्टिंग वीडियो के साथ तब तक के लिए भाई